Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप सभी? होप करता हूँ आप लोग घर पे होंगे और अच्छे होंगे। आज हम लोग बात करने वाले हैं दो लाख से साढ़े तीन लाख रुपए के बीच में आने वाली कुछ ऐसी बाइक्स जो परफॉर्मेंस के लिए हैं। मतलब आपको ज़बरदस्त परफॉर्मेंस, ज़बरदस्त पावर, ज़बरदस्त टॉर्क मिलने वाला है इन बाइकों से, जो कि आपकी राइडिंग के एक्सपीरियंस को बिल्कुल ही इंसेन लेवल, नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएगा। तो आज उसी के बारे में बात करते हैं। एक रिक्वेस्ट आप लोगों से, अगर आप लोगों ने INSTAGRAM पे फॉलो नहीं किया गाइस कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। कोई भी क्वेश्चन अगर यार INSTAGRAM पे डीएम करा करो। कई बार ऐसा होता है कि कमेंट करते हो मैं रिप्लाई नहीं दे पाता, उसके लिए सॉरी, बट मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि आपके कमेंट्स का रिप्लाई दूँ। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में फॉलो कर सकते हो। तो चलो बात करते हैं आज की बाइक की लिस्ट में। तो छः बाइक्स मैं बताने वाला हूँ। एक बाइक स्पेशल है जो कि ऑप्शन में आप लोग रख सकते हो अगर आप लोग कुछ उसी पर्टिकुलर बाइक को लेना चाहते हो। तो चलो बात करते हैं बाइक्स के बारे में। सबसे सिक्स नंबर पे आती है बजाज की तरफ से आने वाली डोमिनार 400। देखो गाइस, मैं आपको पहले बता दूं, डोमिनार 400 भाई साहब वैल्यू फॉर मनी है। अगर आपको एक 400 सीसी के अंदर बाइक लेनी है तो डोमिनार जैसी वैल्यू फॉर मनी बाइक आपको कहीं भी नहीं मिलने वाली। ऑब्वियसली मैंने खुद भी इस बाइक को यूज़ किया है, मेरे फ्रेंड के पास है। इतना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस, इतना ज़बरदस्त मज़ा आता है ना इसे चलाने में कि मैं बता नहीं सकता। 373 सीसी का single cylinder liquid cooled F I B S six compliant engine मिलता है। 40 बी एच पी का मैक्सिमम पावर, 35 न्यूटन मीटर का टॉर्क आप लोगों को इस बाइक से जनरेट होकर मिलता है। मतलब पावर में ऐसी है ना कि अगर आपने फर्स्ट गियर लगा के पूरा थ्रॉटल खींच देना और पीछे बंदा बैठा है, मैं गारंटी कह रहा हूँ कि वो गिर जाएगा। मतलब इतना ज़्यादा इसमें पावर परफॉर्मेंस आपको मिलता है। फीचर्स में आप लोगों को कहीं पे भी कोई कमी नहीं है। डुअल डिस्क मिलता है, dual channel A B S, tubeless tyre, L E D lights, L E D tail light, fully digital instrument cluster. हो सकता है कि आने वाले टाइम में आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी फीचर्स टाइप की कुछ देखने को मिल जाए बजाज की डोमिनार में, बट अभी नहीं कह सकते, आने वाले कुछ टाइमों में देखने को मिल सकता है। वहीं पे बात की जाए इस बाइक को डेली यूज़ के लिए, मैंने इसको खुद भी चला रखा है तो मैं भी आपको एक्सपीरियंस शेयर कर देता हूँ। डेली यूज़ के लिए यूज़ करो, कोई भी दिक्कत नहीं है। हाईवे पे ले जाओ, लॉन्ग टूर के लिए ले जाओ, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। इस बाइक के अंदर जो तीन मुझे प्रॉब्लम्स लगी मैं वो आप लोगों से शेयर करता हूँ। सबसे पहला, बाइक का जो टर्निंग रेडियस है यार वो देखो ऑब्वियसली कम है। अगर आप किसी पतली गली में घुस जाते हो और आपको घुमा के पूरी बाइक बैक करनी पड़ती है तो आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा आगे पीछे आगे पीछे कर करके निकालने में। सेकंड चीज़, चाहे कितना ही कुछ भी कर लेना, लेकिन इस बाइक की पिलियन सीट बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है। मैक्सिमम टू मैक्सिमम कह रहा हूँ मैं, 20-25 किलोमीटर भी यार पीछे का पिलियन का जो बंदा है ना वो बैठ नहीं सकता। इतना ज़्यादा दर्द होने लगता है ना कि बस समझ जाओ कि कितना ज़्यादा दर्द होने लगता है। अब मैं आप लोगों को माइलेज के बारे में बता दूँ कि इस बाइक से माइलेज कितना मिल जाता है। तो जो मैंने टेस्ट किया है 20 से 25 के आसपास का भी माइलेज मिल जाता है। वैसे तो नई बाइक है तो हो सकता है इस वजह से थोड़ा कम दे रही हो, बट अगर आप ढंग से चलाओगे तो आप लोगों को थोड़ा और ज़्यादा परफॉर्मेंस मतलब माइलेज मिल जाएगा। ऑन रोड जो इस बाइक का प्राइस है वो दो लाख सत्ताईस हज़ार रुपये है, जो कि मेरे हिसाब से अगर आप फोर हंड्रेड सी सी की कोई बाइक देख रहे हो और इतना पावर फीचर सब कुछ देख रहे हो तो भाई साहब ये वैल्यू फॉर मनी बाइक है, चाहे आप लोग कुछ भी कहो। अब बढ़ते हैं अपनी फिफ्थ नंबर की बाइक पे। ये बाइक मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है, लेकिन काफ़ी बार ऐसा सुन के ऐसा फील होता है कि अब यार इसमें पावर कम है। यह है Apache three ten R R. जी हाँ दोस्तों, इसमें आप लोगों को थर्टी थ्री बी एच पी मिलता है, जिससे काफ़ी ज़्यादा लोग ना मतलब थोड़ा सा वो हो जाते हैं कि अब यार इतना कम पावर है। लेकिन आप लोग ऑनेस्टली खुद इस बाइक को एक बार चला के देखना। मैंने इस बाइक को दो बार चलाया है और मुझे जो मतलब जो मज़ा मुझे मिला है ना वो आप लोगों से शेयर करता हूँ। बाइक के अंदर हंड्रेड सीसी का single cylinder liquid cooled F I B S six compliant engine मिलता है। काफ़ी रिफाइन इंजन है इस बाइक का। थर्टी थ्री बी एच पी आप लोगों को मिलता है, ट्वेंटी सेवन न्यूटन मीटर का टॉर्क। काफ़ी ज़्यादा लोग मेरे से कहेंगे ये बात कि यार ये तो डोमिनर, मतलब डोमिनर के रेट से काफ़ी ज़्यादा आगे हो गई है, क्योंकि जो इसका BS6 अपडेट आया उसमें कुछ काफ़ी अपडेट्स लेकर आई है उसकी वजह से। बट इस बाइक को जब आप डोमिनार से टक्कर दोगे ना तो कहीं से कहीं भी पीछे नहीं रहने वाली। टॉप स्पीड में भी मतलब स्टार्टिंग में थोड़ा सा पीछे रह सकती है, लेकिन उसके बाद जो एरोडायनेमिक है इस बाइक के ईजिली इसको डोमिनार के मुकाबले में लेके चले जाते हैं। वहीं पर अगर बात की जाए फीचर्स की तो काफ़ी ज़बरदस्त features, T F T display, riding modes. मुझे नहीं लगता कि 300 सीसी में कोई और ऐसी बाइक है। आप लोग कमेंट करके बताना क्या ऐसी कोई बाइक है जो इतने प्राइस रेंज में मोड्स के साथ आती हो, जैसे रेन मोड हो गया, ट्रैक मोड, स्पोर्ट्स मोड, मतलब सब कुछ आपको मिल जाता है। और ये बाइक उन लोगों के लिए सबसे बेस्ट है, अगर आप ट्रैक मशीन यूज़ करना चाहते हो तो ये बाइक आप लोगों के लिए बेटर हो सकती है। वहीं पे बात की जाए फीचर्स की तो आपको LED lights, LED tail light, Michelin के टायर आप लोगों को इस बाइक के अंदर मिल जाते हैं। वहीं पे फ्रंट में यूएसडी फोक, रियर में मोनोशॉक एब्जॉर्बर देखने को मिलते हैं। बाइक का एरोडायनेमिक बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। अगर आपको एक मतलब अट्रैक्टिव बाइक चाहिए जो यार बंदे मुड़ मुड़ के देखें तो वो ये बाइक फील देती है। हाँ, इसका थोड़ा सा मुझे एक प्रॉब्लम पता नहीं क्यों लगता है, आपको लगता है नहीं लगता, आप मुझे कमेंट करके बताना। जो इसका एग्जॉस्ट है ना उसको थोड़ा कुछ ऐसा डिज़ाइन करना चाहिए यार, थोड़ा वो अजीब सा ही लगता है मतलब देखने में, मतलब अजीब सा ऐसा लगता है जैसे कि कोई मतलब टॉफ़ी होती है ना उसके जैसा शेप रहता है, वैसा कुछ अजीब सा मतलब फील दिलाता है। तो आप लोग मुझे बताना, इस बाइक के अंदर आपको दो कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। फर्स्ट है टाइटेनियम ब्लैक और सेकंड है रेड। तो रेड तो उस बंदे के लिए ज़बरदस्त है कि जो भाई ट्रैक पे चलाता हो या फिर मतलब रोज़ आना जाना हो तो उसके लिए बेस्ट है। लेकिन हाँ, अगर आपको कलर का थोड़ा ध्यान रखना है तो आप लोगों के लिए टाइटेनियम ब्लैक ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि रेड पे स्क्रैचेस पड़ जाते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा दिखते हैं और कुछ टाइम बाद ना वो थोड़ा फेड भी हो जाता है। तो बाइक का जो प्राइस है वो ऑन रोड दिल्ली आपको दो लाख सत्तर हज़ार रुपये में आसपास में पड़ेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट बाइक की तरफ। ये है एडवेंचर। अगर आपको बाइक को मतलब व्हीली ना हो आपकी बाइक तो आप मैनुअली भी उस चीज़ को कंट्रोल कर सकते हो। ये एक एडवेंचर बाइक है, तो मेरा यही सजेशन है, जब मैंने इस बाइक को चलाया था तो मुझे ये चीज़ बिल्कुल अच्छा आराम से फील हो गई थी कि जिसकी हाइट 5.5 है या फिर उससे कम है तो मतलब भाई साहब लेना ही मत, टेस्ट ड्राइव ही मत लेना, क्योंकि पैर ही नहीं पहुँचेंगे आप लोगों के। और अगर पहुँच भी गए तो ऑफ रोडिंग में तो डेफिनेटली आप बाइक लेकर गिर जाओगे। तो इसके लिए रिकमेंड है कि 5.6 से नीचे वाली हाइट तो वाला बंदा ना चलाए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तीन लाख इकतालीस हज़ार रुपये में ऑन रोड आप लोगों को ये बाइक देखने को मिल जाती है। और आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि अगर एडवेंचर 390 लेनी हो किसी बंदे को तो उसके कॉम्पिटिशन में कोई और बाइक है क्या या फिर नहीं। अब बात करते हैं नेक्स्ट बाइक की। ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, मतलब एक डुअल सिलेंडर इंजन वाली बाइक को भी इजीली बीट कर सकती है ये बाइक। ऐसी है, ये है KTM की 390 ड्यूक। जी हाँ दोस्तों, सही सुना, 373 सीसी का single cylinder liquid cooled F I B S six compliant engine मिलता है। 43 बी एच पी का मैक्सिमम पावर, 37 न्यूटन मीटर का टॉर्क। लेकिन गाइज मैंने ना एक चीज़ बहुत बार सुनी है, मेरे खुद के सब्सक्राइबर भी INSTAGRAM पे ये बात कहते हैं और कमेंट्स में भी, कि जो ड्यूक 390 बी एक्स में आई है ना उसका कहीं ना कहीं पावर ड्रॉप हुआ है। मतलब पावर तो 43 बी एच पी है, लेकिन जब उसे चलाओ ना तो वो मज़ा नहीं आता। ऐसा क्या सच में है? वैसे तो मैंने इस बाइक का टेस्ट ड्राइव नहीं लिया यार, मिला ही नहीं, लॉकडाउन ही लग गया जब ये बाइक आई तो उसके बाद से तो मेरा मतलब देख ही नहीं पाया मैं चला के।
तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि क्या सच में ऐसा कुछ है, क्योंकि मैंने बहुत लोगों से मुँह से सुना है कि बी एस फोर में जो पावर है ना वो BS6 में नहीं आ रहा मज़ा। फीचर्स की बात की जाए अगर इस बाइक की, तो फीचर यार ओवरलोडेड, बहुत ज़्यादा फीचर्स आप लोगों को मिल जाते हैं इस बाइक में। क्विक शिफ्टर हो गया, LED lights, LED tail light, TFT screen, switchable ABS। मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ सीधा सीधा कि ये बाइक डुअल सिलेंडर इंजन वाली बाइक को तो आराम से बीट करती ही करती है। जिस पर प्राइस पॉइंट पर आती है मुझे लगता नहीं है कि आपको ऐसी परफॉर्मेंस इस प्राइस पॉइंट पर मिल सकती है। KTM की एक चीज़ मुझे और ज़्यादा बेटर लगती है जो कि है रीसेल वैल्यू हो गया, या फिर पार्ट जो है उसके काफ़ी ज़्यादा ईजिली मिल जाते हैं। सर्विस को सेंटर भी आपको ईजिली मिल जाते हैं। जैसे लाइक मेरे सब्सक्राइबर हैं, भाई मेरे को निंजा 300 लेनी है, बट उनके यहाँ पर सर्विस स्टेशन नहीं रहता है या फिर मतलब सामान आने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो अगर आप लोग एक बार नज़र मारो KTM 390 Duke पे भी देख सकते हो, उसका पार्ट्स आपको ऑलमोस्ट हर जगह अवेलेबल हो ही जाता है। तो चलो यही था आप लोगों के लिए इस बाइक के बारे में। बाइक का मैं प्राइस आप लोगों को बता देता हूँ, तो बाइक का जो प्राइस है वो दो लाख पंचानवे हज़ार रुपये है on road Delhi BS6 का प्राइस। तो ये क्वेश्चन जरूर मेरा जो मैंने बोला है आप लोगों से वो मुझे ज़रूर कमेंट में बताना कि क्या सच में बी एस फोर और BS6 का कुछ डिफरेंस है, क्योंकि पावर में तो कहीं पर भी कुछ भी फ़र्क नहीं है। अब आते हैं नेक्स्ट बाइक की तरफ, ये है R C three ninety. R C three ninety को यार मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि लुक्स में ना थोड़ा सा अपडेट ज़रूर देना चाहिए। लाइक जो अभी तक का इसका डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आता है जो कि काफ़ी ज़्यादा बेसिक लगता है, इन्फॉर्मेटिव तो है लेकिन बेसिक लगता है, तो उसको टी एफ टी डिस्प्ले में आप बदल देना चाहिए। जैसे लाइक आर आर थ्री टेन जो आई है काफ़ी ज़्यादा अपडेट लेकर आई है, तो इसको भी ऐसा कुछ करना चाहिए। इसके अंदर आपको सेम ड्यूक वाला इंजन मिलता है जो कि three hundred seventy three C C का single cylinder liquid cooled F I B S six engine है। ये बाइक आपकी के टी एम ड्यूक 390 को बीट कर देती है because of aerodynamic, और इसका जो एग्रेसिव स्टाइलिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तो इस वजह से जो एरोडायनेमिक है उसकी वजह से ये बाइक थोड़ा बहुत आगे निकल जाती है ड्यूक 390 से भी। वहीं पे इस बाइक में भी सेम 43 BHP का पावर, 37 न्यूटन मीटर का टॉर्क आप लोगों को मिलता है। टी एफ टी डिस्प्ले अगर आ जाना इस बाइक में तो मज़ा आ जाए। और एक थोड़ा सा न्यू लुक, वैसे तो न्यू लुक का मतलब काम चल ही रहा है, लेकिन वो आपको शायद 2021 या फिर 2022 तक मिले, अभी तक उसका कोई न्यूज़ नहीं आया है। बीच में तो काफ़ी ज़्यादा आ रहा था, मुझे लगा था क्या पता BS6 में ही वो लोग पूरा का पूरा लुक चेंज कर दे, बट ऐसा नहीं हुआ। इस बाइक का जो प्राइस है वो आप लोगों को KTM की जो ड्यूक 390 है उससे कम है, मतलब आप लोगों को सात आठ हज़ार रुपये के आसपास का डिफरेंस लगेगा। दो लाख नब्बे हज़ार रुपये में आप लोगों को ऑन रोड ये बाइक दिल्ली देखने को मिलती है। अब मैं आप लोगों को लास्ट बाइक के बारे में बताता हूँ, जिसको मैंने कहा था स्पेशल बाइक कह लो या फिर आप अल्टरनेटिव रख सकते हो इस बाइक को भी, लेकिन इसका कंपटीशन आप नहीं रख सकते क्योंकि ये एक डुअल सिलेंडर वाली इंजन वाली बाइक है। ये है रॉयल एनफील्ड की इंटरसेप्टर 650 जो कि पैरेलल ट्विन इंजन के साथ आती है, 650 सीसी का, जिसमें आपको पावर 47 bhp का मिलता है और 52 न्यूटन मीटर का टॉर्क, जो कि काफ़ी ज़्यादा टॉर्क ही है। ये बाइक थोड़ा सा KTM से पीछे रह जाती है, मतलब आरसी हो गई चाहे ड्यूक 390 हो गई, मतलब बीट नहीं कर पाती, लेकिन उसके ऐसा भी नहीं कि हार जाती है, काफ़ी अच्छा खासा कंपटीशन देती है।
बेसिकली है ही क्रूज़र बाइक, तो यार ये क्रूजिंग के लिए यूज़ करना ज़्यादा बेटर रहेगा। रेट्रो लुक वाली बाइक है, बहुत से लोग होते हैं जो ओल्ड मतलब ओल्ड टाइप की बाइक वाली लुक लेना चाहते हैं, तो इस बाइक में मिल जाएगा। और जो इसकी साउंड है ना भाई साहब, मतलब सुनना कभी जाके कान बहरे हो जाएंगे अगर फुल एग्जॉस्ट दे दिया गया तो, मतलब कान फट जाएंगे। एक बार मैं ऐसे ही जा रहा था तो बगल से बंदा लेके निकला, इतनी तेज़ आवाज़ आ रही थी ना कि क्या बताऊँ। बाइक में हेलोजन लाइट्स आती हैं, एबीएस, मतलब आपको ऑलमोस्ट सारे के सारे फीचर्स भी मिल जाते हैं जो आज के टाइम में ज़रूरी है एक बाइक के लिए। बाइक का जो प्राइस है वो आप लोगों को तीन लाख सत्ताईस हज़ार रुपये में मिलता है और ट्विंस पैरेलल ट्विंस इंजन में आप लोगों को मुझे लगता है कि इतने बड़े सीसी के इंजन में इतने प्राइस पॉइंट पे आपको कोई बाइक मिलती है। तो यही थी आज की वीडियो, होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। यार कमेंट करो ना, आजकल आपके कमेंट भी नहीं आ रहे। पचास हज़ार सब्सक्राइबर यार हम लोग पहुँच गए हैं, करा दो जल्दी से फटाफट। वैसे तो लॉकडाउन में खुशी नहीं मनाऊंगा बट फिर भी करा दो यार पचास हज़ार, मतलब क्या बोलूँ। चलो कोई नहीं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।